तो हिंदुस्तान का मिशन Chandrayaan 3 की हर मुश्किल और चुनौतियों को पार करते हुए अपनी मंजिल की ओर बढ़ बढ़े जा रहा है। चांद पर लैंडिंग में अब कुछ ही घंटे बाकी है, जब तेईस अगस्त की शाम छह बजकर चार मिनट पर Chandrayaan 3 चांद के उस हिस्से पर लैंड करेगा जहां दुनिया का कोई भी मुल्क अब तक नहीं पहुंच सका है।
तो चंद्रयान की लैंडिंग के लिए आखिरी पंद्रह मिनट काफी अहम रहने वाले हैं, क्योंकि इस दौरान चंद्रयान में थ्रस्ट फायर के साथ ही चांद पर लैंडिंग की कोशिश होगी। चांद से धूल का गुबार उठेगा और सतह की सटीक जानकारी भी लैंडर विक्रम को खुद जुटानी पड़ेगी। हालांकि हमारे वैज्ञानिकों ने इसके लिए पूरी तैयारी कर ली है और चंद्रयान के vikram lander पर पल पल की नजर रहेगी। तीन तस्वीरें आपके सामने। आखिरी पंद्रह मिनट बेहद जरूरी होने जा रहे हैं, क्योंकि ये वो पंद्रह मिनट हैं जब इसरो किसी भी प्रकार से कोई कमांड नहीं दे सकेगा लैंडर को।
तो भारत इतिहास रचने के लिए आगे बढ़ता हुआ Chandrayaan 3 का इंतजार हो रहा है। चांद पर लैंडिंग के लिए अब सही समय, सही ऊंचाई होना जरूरी है। आखिरी के जो समय है वो बेहद अहम है और विकल्प भी यहां पर इसरो ने पहले से तैयार कर लिया। अगर थोड़ी भी कोई भी गड़बड़ी होती है तो दूसरी डेट का भी यहां पर बात कही जा रही है।
चंद्रयान दक्षिणी ध्रुव पर ही लैंडिंग क्यों?
अगर Chandrayaan 3 की लैंडिंग मून पे हो रही है तो वो साउथ पोल पे ही क्यों हो रही है?
उसका अगर हम अध्ययन करेंगे तो आप ये समझिए कि हमारे हाथ में जो है कितना जो है विशुद्ध चीज़ आएगी, उसका हम ज्ञान कर पाएंगे। अब देखिए, अंटार्कटिका में भी लगभग उसी प्रकार के अध्ययन होते हैं, लेकिन जो अनछुए इलाके हैं तो उसकी बात ही कुछ और है। तो यही बात जो है दक्षिण ध्रुव के इलाके की है।
ज्यादा जानकारी के लिए सीधे रुख कर लेते हैं बेंगलुरु से हमारे सहयोगी प्रणय उपाध्याय का। प्रणय, एक लंबा सफर तय करते हुए चौदह जुलाई से जो सफर शुरू हुआ है, सारी चुनौतियों को पार करते हुए देखिए देश भर की निगाहें टिकी हुई है उस आखिरी पल की जब Chandrayaan 3 चांद पर लैंड करेगा। क्या तैयारी है इसरो की?
बिल्कुल सुप्रीत, और करीब चालीस दिन का सफर ये खत्म ही होने वाला है। डेस्टिनेशन मून, और कहा जाए कि Chandrayaan 3 का जो स्टेशन है वो बिल्कुल आने ही वाला है, दिखने लग गया है उसको। और इसरो का जो यहाँ पर मिशन ऑपरेशन कॉम्प्लेक्स है इस ट्रैक का, वहां पर जो तमाम वैज्ञानिक टीम जो इसकी निगरानी करेगी वो पहले से मौजूद है। अब किसी को भी बाहर जाने की इजाजत नहीं है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना संवेदनशील ये पूरा ऑपरेशन रहने वाला है। और केवल भारत ही नहीं बल्कि मॉरिशस, मैड्रिड और साथ ही ब्रुनई, थाईलैंड, इन तमाम जगहों पर भी जो जो ट्रैकिंग नोड्स हैं वो एक्टिवेट कर दिए गए हैं। यानी लगातार हर जगह से निगरानी रखी जा रही है। जो मिशन के तमाम पैरामीटर्स हैं वो फीड कर दिए गए हैं, क्योंकि अब देखिए आपकी केवल छत्तीस घंटे का वक्त बचा है। और अगर देखा जाए तो छह बज के चार मिनट का जो वक्त है उसकी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। यानी छह बजकर चार मिनट तेईस अगस्त को दो हज़ार तेईस का वो वक्त होगा जब ये मून पर लैंडिंग करेगा, और उसके लिए जो एक्सेलरेटेड नेविगेशन पैरामीटर्स हैं वो फीड कर दिए गए हैं। साथ ही सात सेकंड का वक्त इसमें रखा गया है कि अगर किसी कारण से जो, जो उतरने की जगह है वो असुरक्षित पाई जाती है तो जो अल्टरनेटिव साइट है वहां पर ये लैंडिंग कर सके। तमाम वो जो चूक, तमाम वो गलतियां या तमाम वो जो आशंकाएं जो पिछली बार चंद्रयान दो के समय में देखने को मिली थी, वो सत्रह मिनट का जो समय था उसके अंदर गलतियां इस बार ना हो, किसी तरीके की चूक ना हो, किसी तरीके की खामी ना रह जाए, इसके लिए पर्याप्त इंतजाम किए गए हैं। और जो फोटोग्राफ्स इसरो बार बार शेयर कर रहा है, वो तमाम जो डेटा बाहर आ रहा है वो भी ये बताता है कि जो मिशन पैरामीटर्स हैं वो ठीक तरीके से काम कर रहे हैं।
जी
ये तस्वीरें चंद्रयान तीन के अंदर लगे हुए जो सेंसर्स हैं वो भेज पा रहे हैं, कैमरास भेज पा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि उसके लगातार टू वे कम्युनिकेशन उसका बना हुआ है और साथ ही चंद्रयान दो का जो ऑर्बिटर है उसके जरिए लगातार उससे कम्युनिकेट किया जा रहा है।
बिल्कुल प्रणय,
जी।
आप पल पल की अपडेट्स हम तक पहुंचा रहे हैं प्रणय, आप नजर बना के रखिएगा, आगे भी आपसे जानकारी हम लेते रहेंगे। फिलहाल शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए। तो बेसब्री से अब तेईस अगस्त यानी कि कल के दिन का इंतजार किया जा रहा है जब सफलतापूर्वक लैंडिंग चंद्रयान की चंद्रमा पर हो जाएगी।
Zee News.